आज हमें कुछ अलग तरीके का pulao खाना था तो मैंने gatta pulao बनाया है। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स, एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी, पाँच काली मिर्च और तीन लौंग को दरदरा पीसकर एक मसाला रेडी कर लिया है। अब एक बाउल में एक कप बेसन, जो मसाला रेडी किया है वो दो चम्मच, वन फोर टी स्पून अजवाइन को हाथों से मसल कर ऐड करेंगे। हींग, हल्दी, लाल मिर्च, नमक, दो चम्मच दही, पिंच ऑफ बेकिंग सोडा और एक चम्मच देसी घी ऐड करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें यहाँ पर पानी की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम यहाँ पर ऐसे डो जैसा प्रिपेयर कर लेंगे। ये ज्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। तो चलिए अब हम इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। साइड में मैंने पानी भी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब ये सारे बेसन बॉल्स को हमें गर्म पानी में ऐड कर देना है और 10 मिनट के लिए हम इसे बॉईल कर लेंगे। ये बॉईल होकर रेडी है तो हम इसे निकाल कर साइड में रख देते हैं। अब एक कढ़ाई में दो बड़ी चम्मच जितना देसी घी लेना है। इसमें ये सारे खड़े मसाले डालेंगे। थोड़ी सी हींग और अदरक लहसुन ऐड करके एक मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज को ऐड करके इसे भी हमें एक मिनट के लिए भून लेना है। अब ऐड करेंगे मटर और बीन्स। आपके पास जो सब्जी अवेलेबल हो आप उसका यूज कर सकते हो। टमाटर को बीज निकाल कर ऐड किया है। अब हल्दी, लाल मिर्च, धनिया जीरा पाउडर, बिरयानी मसाला और नमक ऐड करके मिक्स कर लेना है। यहाँ पर एक कप बासमती राइस को मैंने आधे घंटे के लिए सोक कर लिया था। सारा पानी निकाल कर चावल को भी ऐड करेंगे। साथ में एक चम्मच देसी घी डालने के बाद बहुत हल्के हाथों से एक मिनट के लिए भून लेना है। घी डालने से जो pulao है वो खिला खिला बनता है। एक कप चावल के सामने हमें यहाँ पर सिर्फ डेढ़ कप ही पानी का यूज करना है। लास्ट में नमक ऐड करके हम ढक्कन लगाकर इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे। तब तक हम यहाँ पर एक पैन में घी लेंगे और उसमें जो गट्टे बॉईल करके साइड में रखे थे उसे फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का फ्राई हो जाए तो इसमें काजू और किशमिश भी ऐड करेंगे। अब ये अच्छे से फ्राई हो गया है। यहाँ पर चावल भी 80% कुक हो गए हैं। तो फ्राई किए हुए गट्टे ऊपर डालेंगे और कढ़ाई को लोहे के तवे पे रखेंगे। आप देख सकते हो अभी इसमें थोड़ा सा पानी है। तो अब हम गैस की फ्लेम लो करेंगे और सात से आठ मिनट तक इसे तवे पर ही पकने देंगे। तो अब pulao रेडी हो गया है। इसमें जरा सा भी पानी नहीं बचा है। इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे और हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो जो ये pulao है वो कितना खिला खिला बना है। तो हमारा बहुत ही टेस्टी gatta pulao बनके रेडी है। मैंने इसके साथ खाने के लिए ककड़ी का रायता बनाया है।